रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद कासर वहां फसे हुए भारतियों पर भी हो रहा है। रूस की मा रोने लगी। रोते रोते मा ने एक ऐसा सवाल पूछा जिसके बाद यूक्रेन से लौटी बेटी के भी आसू चल पड़े। ये सवाल था उस भाई को लेकर जो यूक्रेन में ही फसा रहे गया। लेकिन जब बेटे का ख्याल आया तो आखों से आसू चलक पड़े। और बस यही सवाल उन्होंने पूछा भाई को साथ नहीं लाई। उसे वहीं छोड़ाई। मा के लब सुनकर अक्षरा की भी आँखे भड़ा। यूक्रेन से कानपूर पहुंची अक्षरा ने बताया। मैं अपने भाई के साथ कई किलोमीटर का सफर तैकर के एक खारकीव स्टेशन पहुंची थी। इसी दौरान रेलवे स्टेशन के बाहर धमाका हो गया जिसकी वज़ा से स्टेशन पर भगदर मच गई। इस दौरान मैं अपने भाई से पिछड़ गई। स्टेशन पर जरुट से ज़्यादा भीड थी। फिर किसी तरह से भाई मिला तो उसने मुझे ट्रेन में बैठा दिया। उसने मुझे कहा बहन तुम जाओ मैं किसी तरह से आ जाओगा। अक्षरा ने बताया मैं किसी तरह से पॉलन बॉर्डर पहुंची। वहाँ पर मेरा मोबाई स्विच ओफ हो गया जिसकी वजह से मेरी भाई आरफ से बात नहीं हो पाई। इसके बाद पॉलन से फ्लाइट के जरिये दिल्ली लाए गया। लेकिन मुझे भाई के छूटने का गम है। मैं माता पिता की भी खुशियां अधूरी है। अक्षरा की माने भी कहा कि बेटी के आने की खुशी है लेकिन बेटे के आने का इंतिजार है तब ही खुशी पूरी हो पाईगी। बैरहाल उमीद करते हैं कि जैसे यूकरेन से अक्षरा लौट आई हैं ऐसे ही उनके भाई भी लौट आए। मोधी सरकार इस दिशा में काम भी कर रही है। बैरहाल आपको इस खबर पर क्या कहना है कमेंट करके अपनी राही जरूर दीजेगा। जाते-जाते आपको सिंधिया के वीडियो के साथ छोड़े जा रही है। कि वेले करते आथे जुट कर दो प्रटेता है। गणे अटना अए इटो जरोरा इंड . सSTबик फिर्टोररी कोडे इंड आँ बिव कन लिए हूर का भूर चुर्टो जरो हैं और रोसं टंव संवाइस कर से अच्छीम, अ entitled तो ते बालोतनि पैक्थजन हैं. प्रदान मतरी जी is in touch with the Ukrainian रश्रपती जी, the conversations are on to ensure that everyone is brought home safely, conversations are also on with the Russian government and we assure you कि एक एक नागरिक को वापस अपने मात्र भूमी में हम लोग सुरक्षित राके ही जैन की सांस लेंगे, बहुत बहुत आप लोग का स्वागत बदाना की जाता है, आप सब लोग का बहुत बहुत स्वागत है, आप सब लोग का बहुत स्वागत है, I know now all your family and friends are waiting for you, so let's go and meet them, Thank you very much, thank you, Jane!